ध्यान देने योग्य पैंतालीस ज़रूरी बातें। तांबे के बर्तन में कभी भी खाना नहीं खाना चाहिए। आँसू रोकने से सिर में दर्द, गुस्सा होता है। ध्यान देने योग्य बहुत ही ज़रूरी बातें अपना कीमती समय निकाल कर अवश्य सुनें। जो औरत में अक्सर थकावट होती है, यदि आपको चक्कर आने लगते हैं, पेशाब में ज़्यादा पीलापन होता है, उसके लिए उपाय सुनिए। नंबर एक, तुलसी की पत्तियों का गाढ़ा बनाकर पीने से सर्दी और कफ से आराम मिलता है। अगर कमर दर्द की समस्या से परेशान हैं तो रोज़ाना दोपहर को थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर पानी के साथ लें, दर्द में आराम मिल जाएगा। नंबर तीन, रोटी खाने के बाद सेब का एक टुकड़ा खा लेने से रोटी जल्दी हजम हो जाती है। नंबर चार, पेशाब में ज़्यादा पीलापन आ जाए तो नींबू वाला पानी पीना शुरू कर दें। नंबर पाँच, काजू का सेवन करने से दिमाग और नज़र तेज होती है। नंबर छः, अंगूर नमक के साथ खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। नंबर सात, खीरे का सेवन करने से दिल की धड़कन नॉर्मल रहती है। नंबर आठ, गुलाम, गुलाब का फूल सूंघ, सुनने से, सूंघने से डिप्रेशन कम हो, होता है। नंबर नौ, खाना खाने के बाद बदहजमी या खट्टी डकार आने की समस्या है तो खाने के साथ प्याज पर नींबू निचोड़ कर खाना चाहिए, इससे बदहजमी नहीं होती। नंबर दस, आम का ज़्यादा जूस पीने से यूरिक एसिड की बीमारी हो सकती है। नंबर ग्यारह, संतरा सुबह खाली पेट और रात के वक्त नहीं खाना चाहिए। नंबर बारह, जो औरतें अक्सर थकावट महसूस करती हैं तो उन्हें गुड़ खाना चाहिए, गुड़ आपको एनर्जी देगा। नंबर तेरह, यदि आपको चक्कर आने की समस्या है तो सेंधा नमक वाला पानी पीना चाहिए। नंबर चौदह, ज़्यादा थूकने से इंसान का दिमाग कमज़ोर होता है। नंबर पंद्रह, यदि आप डिप्रेशन की समस्या से परेशान हैं तो अमरूद का सेवन करें।
इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। नंबर सोलह, यदि आपका दिल घबराता है तो सीने में जलन की भी समस्या है तो एक गिलास नींबू की शिकंजी बनाकर धीरे धीरे पिए, लाभ मिलेगा। नंबर सत्रह, आँखों में चमक लाने के लिए किशमिश का सेवन करना चाहिए। नंबर अठारह, चेहरे पर रोज़ाना मलाई लगाने से चेहरा ग्लो बनता है। मलाई त्वचा का रूखापन दूर करके स्किन को चमकदार बनाती है। नंबर उन्नीस, प्याज हर तरीके से स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद है, चाहे आप इसे कच्चा खाइए या सब्ज़ी में डालकर खाइए, आपको प्याज ज़रूर खाते रहना चाहिए। नंबर बीस, गर्मियों में प्याज का सेवन करना चाहिए। प्याज हमें लू लगने से बचाता है। नंबर इक्कीस, कच्चे दूध में चीनी मिलाकर चेहरे चेहरे पर मसाज करने से चेहरे पर चमक आती है और एक, यह एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र है। नंबर बाईस, पैरों पर नींबू और चीनी मिलाकर रगड़ने से पैरों का कालापन दूर होता है। नंबर तेईस, यदि आपको काम करने के दौरान नींद आने लगी, लगे यह सुस्ती लगे तो अदरक वाला पानी पिए। नंबर चौबीस, टांगों के दर्द या लकोरिया को हमेशा के लिए ख़त्म करने के लिए रोज़ाना कुछ दिनों तक लगातार सुबह के वक्त सात बादाम खाइए। नंबर छब्बीस, दूध में शहद मिलाकर पीने से आँखों की रोशनी बढ़ने लगती है। नंबर सत्ताईस, दोपहर और रात के खाने के बाद एक कली लहसुन की खाएँ। इसे खाने से आपकी गैस की दिक्कत नहीं होगी और आपका वज़न भी कम होगा। नंबर अट्ठाईस, जेवर और गहनों के डब्बे में एक चौक का टुकड़ा रख दें, इससे आपके गहने काले नहीं पड़ेंगे। आँसू रोकने से आँसू रोकने से सिर दर्द, गुस्सा और ब्लड प्रेशर की दिक्कत हो सकती है। नंबर तीस, हरी चाय मसूड़े को मज़बूत बनाती है। नंबर इकतीस, जिन लोगों को कमज़ोरी ज़्यादा महसूस होती है तो एक गिलास गर्म दूध में इलायची के दाने उबाल कर पिएँ, इससे कमज़ोरी दूर हो जाएगी।
नंबर बत्तीस, अगर सीने में दर्द की दिक्कत हो तो अजवाइन की धुनी लें, इससे दर्द से राहत मिलती है। नंबर तैंतीस, अगर जल्दी बुढ़ापा नज़र आने लगे तो रोज़ाना अनार का जूस पीने से चेहरे पर चमक आ जाएगी। नंबर चौंतीस, ठंडा पानी पीने से इंसान जल्दी बीमारियों का शिकार हो जाता है। नंबर पैंतीस, तांबे के बर्तन में कभी भी खाना नहीं खाना चाहिए, इससे घर में बरकत नहीं होती। नंबर छत्तीस, आजकल के लोग तनाव में बहुत रहते हैं। तनाव लोगों को अंदर ही अंदर ख़त्म कर देता है, इसलिए ज़रूरी है कि आप अपनी ज़िंदगी से तनाव मिटा दें और खुश रहें। नंबर सैंतीस, सफाई पर ज़रूर ध्यान दें। ज़्यादातर बीमारियाँ गंदगी के कारण होती हैं। गंदगी में बैक्टीरिया पैदा होते हैं और आपको बीमार कर देती हैं। नंबर अड़तीस, आसपास के परवरिश की ही नहीं, शरीर की गंद गंदगी पर भी ध्यान दें। खाना खाने से पहले हाथ ज़रूर साबुन से धोएँ। नंबर उनतालीस, थकान महसूस होने पर आराम कर लें, बाहर न जाएँ। अगर थकान में भी आप बाहर जाएँगे तो बीमार पड़ने का खतरा बढ़ सकता है। नंबर चालीस, खाली पेट रोज़ाना आधा घंटा एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज के बाद एक गिलास गुनगुने पानी का पानी पीना चाहिए। एक्सरसाइज के कम से कम एक घंटे बाद बाद भोजन करना चाहिए ताकि आपका शरीर हमेशा मजबूत और बीमारियों से दूर रहे। नंबर इकतालीस, अपनी डाइट का ध्यान रखें, प्रोटीन और विटामिन ज़रूर लें, फास्ट फूड पर ज़्यादा ध्यान न दें। नंबर बयालीस, डॉक्टर से बिना पूछे कोई दवा न लें और छोटी छोटी बीमारियों पर पेन किलर लेना बंद कर दें। पेन किलर हानिकारक होती है। नंबर तैंतालीस, अपने पेट की रक्षा करें। बेहतर पाचन के लिए अनाज, ब्राउन चावल, कस कस्कुस, सब्जियां और दही खाएं। नंबर चौवालीस, अनार का सेवन करें। अनार का सेवन करें। जब भी कोई व्यक्ति बीमार होता है तो सबसे पहले डॉक्टर उसे अनार खाने की ही सलाह देते हैं। यह फल बीमारियों में रामबाण साबित होता है। नंबर पैंतालीस, शाम के समय तांबे के पात्र में पानी भर कर रखें और सुबह सूर्योदय से पूर्व उसे बिना ब्रश किए बासी मुँह पिए। साथ ही पंद्रह मिनट सैर करें। इससे पेट के रोग दूर होते हैं। इससे बाल वक्त से पहले नहीं सफ़ेद होते। सब यह जल अत्यंत गुणकारी माना गया है। इस माना गया है। इस वीडियो में बताई गई जानकारी एक सामान्य प्रक्रिया है, प्रक्रिया के लिए है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर डॉक्टर से सलाह लेकर यह नियम अपनाएँ। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद होगा। तो दोस्तों, बताई गई जानकारी पर थोड़ा अपने शरीर के लिए ध्यान दें।